जिलीद मडी सारा दिन टैब में लगे रहते हो एक घंटे से तुम टैब में लगे होगे वे पेपर आने वाले कुछ पढ़ लो टैब कर लिक कर आओगे गल से तुमारे एक्जाम है ये टैब रख लो और रिविजन कर लो ममी हमने अभी अभी दो टैब लिया है हाँ ममी दीदी साल को कह लिया है ओ दीदी की चंपची मुझे सब पता है कॉम कितना टैब कब देखता है चुक चाप रख पढ़ाई करो और बैसे भी ना एक्जाम तब तुमें टैब की मरुशन है निए प्लीज ममी मैं थोड़ी दिर अच्छे थीक है सिर्फ दस मिनिट ठीक है ओकी ममी थोले भी बन गए मेरी तो इस घर में कुई सुनता ही नहीं कैसे संझाओ इन बच्छों को पेपर सिर्पे आरें बिल्कुल पढ़ाई नहीं करते मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा एक्जाइम बिल्कुल सिर्पे बैठे हुमें यह बच्छे कब पढ़ेंगे कहीं फेलना हो जाएं और इमके पापा तो मेरी बिल्कुल नहीं सुनते मेरा तो काम में भी बन नहीं लग रहा मैं कैसे पढ़ा हूं इन बच्छों को पड़ी नहीं रहा है जिनीद वानी तुम दोनों ने अभी तक टैप नहीं रहा है दो घंटे से जादा हो गया बिटा हाँ हाँ मम्भी पिस थोड़ी देर में रख देंगे मममी प्लीज थोड़ी देर में प्लीज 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 अरह तुम दोनों पो यह एक्जाइम को सीच क्यू नहीं ले रहे हो लगता है अब ना टेडि उंगली करनी ही पढ़े की घी सीदी यंगली से निखलेका नी चुप चाप अत्रै थेढ धढ़ दो इधर दो मम्मी अब से हम टैब को लिमिट में चलाएंगे हाँ मतलब नहीं मतलब नहीं अब तुम्हें टैब एक्साइम के बाद ही मिलेगा अब एक घंटे के लिए और अब जाके ना एक्साइम के त्यारी खोरो जाज वाली में बिना खाय खाये तो रहे सकती हूँ पर बिना टैज के अब तुम्हें ना कोई टैब ही मिलेगा अब बुर्चाओं तुम्हारे पास टैब था और जाओ सुच्छा पढ़ाई तो और मैं सुनू भी आज कृट subject सुल में टैब तुम्हार त। कि टोपय मिलेगा तूलाइ कम स्टू काम May 2 ऍटेचार टैब अटेब टैब सकती है-ाट आटे-डाओ टैब-डे तूलाओी टैब-तू ही दाली टैब strat मेंद कर अल्रेन पर आटं प्र्वारो आपके पढ़ाई करने से नहीं इतना सारा टैप देखने से दुख रहे हैं जो चुक कर छुटंकी तुक बड़ी से ज्यादा तेज है अभी मैं टैप चलाने के लिए देदू दो गंटे बैठी रहेगी अब पढ़ाई करते ही दस करती है मैं संच्वे मुझे बहुत नींदा आ रहे है थोड़े में पढ़ लेंगे लागा जी नी कोई बहाना नहीं अपनी स्टडी पे फोकस करो मैं घर के सारे इनाव करके तुम्हें पढ़ाने बैठी हूई हूँ पढ़ाने क्या बैठी हूँ हूँ खुद पढ़ रहे हूँ तु मममी मोज़ा दो झान मुझ कर पढ़ है जोर जोर से दखिद दाड़ कड़े वो सब ल्रामा कर रही है कम से कम पढ़तो रही है ना अब एक काम का तू भी पढ़ने का ड्रामा कर और अवाज के श्खरमाची के घर तक जानी ज़ी है अगया अधे ममाम नहीं के पिसटी है औ बच्चों चालो लांज कर लो आजय को हमारे वहरे चालो पर गोजब बनाया है क्वशा बाद तो हमारे वख अगे जो जो पेशंग है ना उसके मुझा बढ़ी हाई मजला कम परके किया किसे किया विजोग्डीया कर दो बढ़ एक अट कर पैसे बढ़े जो खासे सब और अव्यक्त कि पीजने जोड़े ना लाई बडाई भी करनी है। और चादा खानग काने स्लवИन इन्हें का तmesi क्या रिपक्षिन है। क्या मम्मी? खाने से नीर्फ का रिगे भी रिविन है। अरे जेनी, मम्मी बिल्गॉस गाल्भी है। बता है तेरी दादी और मेरी मम्मी… मेरी एक्जाम होते थे तब मुझे खाने इतना कम देती थी ताकि मैं पढ़ाई में मन लागा सकूँ क्या पापा है जब आप चूटे तो मुझे केसे पता होगा पर आपके जोटी हूँ कॉए जिन्यों ते से मजात कर रहे है तु शीर्या रिदे जल्दी से खाना फिनिश करो और तुम बर जल्दी से भी एक्जाम कि तयारी करो पढ़ना तुन अब होचादा पापा मेरे ना कुछ लाउट है आप सॉल्फ कर दो कि इस ना पहले खाना जिमीश करो मैं आपके भी डाउट कर दूगा इस ना में बच्चों के लिए थोड़ा थाइम निकाल लिया करो कि एक्जाम आने वाले है वैसे कहा तो आप बिल्कुल सही रहे हैं मुझे बच्चों क पढ़ा लेती हूं यह सारे बढ़तेन आप मास लेता इसना मैं को मजा कर रहा था अरे मैं अपने बच्चों को क्यों पढ़ा हूंगा आखिर बच्चे लो देश का भविश्य है वर्तस होने के नाम पर देश बखतीयाद आ गई है पर अब बच्चों को तो मैं भी पढ़ा यह लूप इन पाइथोन पाइथन जैसे गाय के थन वैसे पाई के थन यह पढ़ा दूँ इसमें क्या है द उगली डखलिंग द उगली यह उगती है डखलिंग अगली डखलिंग यह क्या होता है अगली डखलिंग प्रिंसे एंड पी अरे क्या बहुत पढ़ाई हो गई है चलो अब सोचाओ बहुत रहात हो यह रात हो यह रात हो बहुत जादा आपको अफिसान है और देखो मैं यह समझ नहीं आरा कूल में क्या पढ़ा रहे है लूप इन पाइथन मतलब क्या है पाइ अब लिख्खईये हुए रूप सिन पाइथन है अज으को चलो स्कूल जाने कल चलो clicking दो चलो cन दिइया बच्चो ले कोद्दाइब ऑच्चो अरे बच्छो उड़ जो आज तुमारा एक्जाम है, स्कूल के लेट हो जल्दी उठो तुमारी जिनी मम्मी थोड़ी तर आज तुमारी दो ना क्या थोड़ी तर आज जिनी, स्कूल नहीं जाना, भूब लेट हो जोगे, बैंक ही लगाना है अरे मम्मी एक्जाम क्यों होते है, अच्छा हो जाटा अगर एक्जाम xi not होते Time को सेäng्ण है तर आख जाए लेट की बच्छोन थे हो जाए इस करोना ने तो बच्चों की लाईब लाइप भराब कर दिये इश करोना ने तो बच्छों को कितना आवसी बना दिया है जिनी बेटा, उठ जाओ, रिवाइस भी करना है, कितना सारा आपका पैंटिक पड़ा है, रिविजन के लिए उठो जन्दी से, वनि आप भी उठो जन्दी से, रेडी हो, चलो जिनी बेटा, उठो रिवाइस करा आट भी अरे, अब कौन टमबक आ गिया, गेट पे? अरे, ऐसे नी बोलते, बता नी कोई ने सुबह सुबह दे, तो तो सही जाके, जाका हूँ मैं ये है शर्मा जी अरे, शर्मा, तो सुबह से फिर से आ गया, तो क्या, पुझे मेरा आना अच्छा नहीं लगा, अरे, अच्छा नहीं लगा, छीक, टॉइलेट, बुरा वक, और शर्मा जी को आने से बहला कौन रोख सकता है, यार, किसी की तारीफ करते वक्त, मिशाल तो कम सकम धंसे दिया अरे, मैंने कुछ गलत बोल दिया गया, अरे, तुझा चल के एशना से पूछे, मैं तो बढ़ी एशना से ते ही तारीफ कर रहा था, आजा चल ओ, रहने तो मुझे तेरे पर यकीन नहीं है, अरे, या, तू आ ना, तू, बेट लाए, अरे, आओ, आओ, नमस्ते, हां भी आ कर रहे हो, दो दोस्तों के पीज में तुम आप क्यो लगा रही हो, बाजीवा, अपनी गल्दी करिंजा आप उसकर क्यो लगा रहे हो, अरे, शर्मा, तु यह सब छोड़ तू मुझे बता, सुबह सुबह कैसे आना हुआ, अरे, यार, यार, ये को चाहिगा, भीक काउन काउन, कांचागढ़े थायो, बाज चिली कर रहे हो, इसको अरे, यार, यह दो सुब ये विल्य मा 5 00 한 wildly. आ हा, देदू आना है, आपके बच्चों की पढ़ाई काऌनी चण रहा है? तु सही कह रहा है बोज डालने के लिए है ना वारी एशना क्या हो यह आप बच्चों को पड़ाई के लिए कहते हैं हर बच्चा पने हिसाब से सही पड़ता है जां उनकी किसमत लेके जाएगी वह वही जाएगे शर्मा अगर तेरा घ्यान हो गया पूरा तो चाय की जीके जाएगा तो घर को निकलेगा उससे कोई उमीद भी नहीं तो चाय के लावी ने सका ठीक या मैं इंगलता हूँ अरे चल चल मैं चोड़ता हूँ अरे पख़ता हूँ अरे मुझे तो बहुत टेंशन हो रही है शर्मा जी वर्मा जी सबके बच्चों के एक्जान की पूरी तयारी है जी तो अपने बच्चों की टेंशन हो रही है इसमारी पास भी उपाएंगे और यह उपाएंगे एशना तुम अपना बीपी क्यों बढा रही हो और वैसे बच्चे क्या कर रहे हैं अब इमां उठाने तो गई थी लेकिन उनके 5 मिट पाश मिट रादम ही नहीं हो रही है चले काम करती जा कि देखती हूँ चलो मैं भी चलता हूं साथ में चलो चलो एशना मुझ्चे तो तुम कह रही थी के बच्चे पास मिट पास मिट कर रहें यह तो पढ़ रहे हैं जिप को मुझे भी पढ़ते सही रहे हैं वामीर आज तो पढ़ते-पढ़ते हमें लेट हो गया थै इसले हम दोनेट कर रहे हैं जब आज रिलाइस हुआ सुभा सुभा कि आज हमारे इंदा में तो पढ़ बैठी गए गया देखा इस ना हमारे पड़ाई में मन कैसे लगेगा मैं तुम्हें समझ में बहुत लेक आता है और फ्रेंट को आप भी अपने पैरेंट्स की सारी बाते माना करो और पैरेंट्स से मैं यही कहना चाहूंगा कि वह अपने बच्चों पर किस चीज का भी बर्टन ना डाले क्योंकि पड़ाई भी ज क्यक्ति बाईं क्या गाई लग earthquake कर यवह भी रॉल